Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे चैनल में उत्तराखंड की निःशुल्क सीरीज चल रही है जिसमें कि आपको कम्पलीट कोर्स कराया जा रहा है। तो दोस्तों हमारी उत्तराखण्ड जिला सीरीज चल रही थी। उत्तराखण्ड जिला सीरीज में हमारा अंतिम जिला चल रहा है और वो है नैनीताल। तो नैनीताल जनपद का पार्ट फर्स्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, आज ये हमारा पार्ट सेकंड होने वाला है। तो पार्ट सेकंड शुरू करें उससे पहले देखिए, जब हम आपको नैनीताल जनपद का पार्ट फर्स्ट पढ़ा रहा था तो वहाँ पर से देखिए छोटी सी मिस्टेक हो गई थी। वो मिस्टेक क्या थी देखिए, जब मैं आपको ये हल्द्वानी के बारे में पढ़ा रहा था तो वहाँ पर से मैंने आपको ये लिखवाया था कि 1834 में रैमजे ने हल्द्वानी को यह नाम दिया, लेकिन देखिए थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, वो उसमें आपको रैमजे नहीं करना है, वहाँ पर आपको ट्रेल करना है। हालांकि कमेंट में मैंने पिन भी कर दिया था कि 1834 में जो कि हल्द्वानी को यह नाम दिया वो ट्रेल ने दिया था, और जो आधुनिक हल्द्वानी का निर्माण करवाया वो भी ट्रेल ने ही करवाया। तो वहाँ पर से आपको करना क्या है, 1834 जो आप वहाँ पर लिखा हुआ है आपने जो रैमजे लिखा हुआ है, रैमजे काट देना है और वहाँ पर आपको ट्रेल लिख लेना है। देखिए जब भी आप कोई वीडियो देखते हैं ना, कोई वीडियो देखते हैं तो एक बार कमेंट पढ़ लिया कीजिए, अगर कोई मिस्टेक होती है तो उस कमेंट में ही उस मिस्टेक को पिन करके उसको सही कर दिया जाता है। तो क्वेश्चन क्या रहेगा, 1834 में हल्द्वानी मतलब हल्द्वानी को यह नाम किसने दिया, ट्रेल ने दिया। कब दिया, 1834 में दिया। और आधुनिक हल्द्वानी का निर्माण किसने करवाया, तो वो भी ट्रेल ने ही करवाया। ये आपको सुधार कर लेना है। चलिए ठीक है, हम लोग बात कर लेते हैं नैनीताल जनपद पार्ट सेकंड की। चलिए शुरुआत करते हैं। तो देखिए पिछली वाली वीडियो में जब हमने शुरुआत की थी तो वहाँ पर से बहुत सारे प्रमुख स्थलों के बारे में हमने पढ़ा था। तो कुछ प्रमुख स्थल आज हम लोग इस वाली वीडियो में ही पढ़ेंगे। जैसे कि पहला आता है हमारा रामनगर। तो रामनगर देखिए सबसे पहले तो आपको नोट करना है, एग्जाम में क्वेश्चन आ भी चुका है, रामनगर किस नदी के तट पर है। तो रामनगर जो रहेगा वो कोसी नदी के तट पर रहेगा। और देखिए रामनगर को 1850 में कमिश्नर हेनरी रैमजे ने बसाया था। मोस्ट इंपोर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है कि रामनगर की स्थापना कब होती है, 1850 में, और इसकी स्थापना किसने की थी, वो की थी कमिश्नर रैमजे ने। हेनरी रैमजे का पूरा नाम रहेगा। पहले आपको सब कुछ पढ़ा चुका हूँ मैं ये हेनरी रैमजे के बारे में। और देखिए रैमजे को यहाँ के स्थानीय लोग रामजी साहब कहते थे तथा रैमजे के नाम पर ही रामनगर का यह नाम पड़ा। इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है कि रामनगर का नाम किस ब्रिटिश कमिश्नर, किस ब्रिटिश कुमाऊं कमिश्नर के नाम पर पड़ा है, तो वो पड़ा है हेनरी रैमजे के नाम पर। और देखिए रामनगर में ही एक प्रसिद्ध गर्जिया मंदिर भी है, अभी हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और देखिए रामनगर का जैसे प्रारंभिक जो इसका नाम था वो था रैमजे नगर, प्रारंभिक जो इसका नाम था वो था रैमजे नगर, फिर रामजी नगर हुआ और फिर रामनगर कहा गया। तो ऐसे क्वेश्चन दोस्तों आ सकता है कि रामनगर का प्रारंभिक नाम क्या था, तो रामनगर का जो प्रारंभिक नाम रहेगा वो क्या रहेगा, रामजे, रैमजे नगर। फिर हुआ रामजी नगर, रामजी नगर नहीं पूछेंगे वैसे, जो प्रारंभिक रहेगा वही पूछा जाएगा। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा कि रामनगर का नाम किस कुमाऊं कमिश्नर के नाम पर रखा गया है, तो आपको याद रखना है हेनरी रैमजे।
फिर देखिए रामनगर मुरादाबाद काशीपुर, रामनगर मुरादाबाद काशीपुर रेल पथ का अंतिम स्टेशन है। जो रामनगर जो स्टेशन रहेगा, यहाँ पर थोड़ा सा इसको कॉमा लगा लेंगे, यहाँ पर से थोड़ा सा पढ़ने में आपको सही रहेगा। जो रामनगर रहेगा ऐसे कॉमा लगाएंगे यहाँ पर, रामनगर मुरादाबाद काशीपुर रेल पथ का अंतिम स्टेशन है। ऐसे दोस्तों कभी-कभी आ जाते हैं कि मुरादाबाद काशीपुर रेल का अंतिम स्टेशन कहाँ पर है, तो यह रहेगा रामनगर में। उसके बाद देखिए कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान के पर्यटक इस स्टेशन का प्रयोग अत्यधिक मात्रा में करते हैं। दोस्त, दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। इन क्वेश्चन को क्या होता है ना, हम लोग इन क्वेश्चन को स्किप कर देते हैं या हमको ऐसा लगता है कि अरे ये क्वेश्चन तो आ ही नहीं सकता है, लेकिन परीक्षा में आपको ऐसे प्रश्न देखने को मिल जाते हैं। क्वेश्चन क्या बनेगा कि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान के जो पर्यटक हैं वो किस स्टेशन का प्रयोग अत्यधिक करते हैं या अधिक मात्रा में करते हैं, रेल स्टेशन की हम लोग बात कर रहे हैं, तो ये रहेगा रामनगर। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए रामनगर रेलवे स्टेशन कब बना, तो ये बनता है 1907 में। ये क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में आ चुका है, नोट कर लेंगे। फिर देखिए रेल पटरियों का विस्तार मुरादाबाद से रामनगर तक कब होता है, तो ये भी 1907 में ही होता है। फिर देखिए गर्जिया, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया ना गर्जिया, तो देखिए गर्जिया भी एक जगह है और ये पर्यटन की दृष्टि से ही महत्वपूर्ण है, पर्यटन स्थलों में ही इसको गिना जाता है, काफ़ी पर्यटक यहाँ पर आते हैं। गर्जिया मंदिर के कारण ही ये जगह बहुत प्रसिद्ध है। तो गर्जिया रामनगर के पास ही कोसी नदी के तट पर है और रामनगर के अंतर्गत अंदर ही आएगा ये गर्जिया, तो रामनगर के पास ही में कोसी नदी के तट पर है। और देखिए नदी के बीचों बीच गर्जिया देवी का मंदिर स्थापित है। यहाँ से पास ही में सीतावनी है, जहाँ महर्षि वाल्मीकि के आश्रम के भग्नावशेष आज भी मौजूद हैं। तो क्वेश्चन देखिए कितने बन गए। पहली बात तो देखिए गर्जिया मंदिर कहाँ पर है, तो गर्जिया मंदिर कहाँ पर हो जाएगा, गर्जिया रामनगर में हो जाएगा। और यहाँ पर से एक क्वेश्चन क्या बनेगा कि महर्षि वाल्मीकि के आश्रम महल में महर्षि वाल्मीकि के आश्रम के भग्नावशेष आज भी कहाँ मौजूद हैं, तो ये कहाँ पर है, गर्जिया रामनगर में। और देखिए इसी के साथ एक क्वेश्चन और बनता है, सीतावनी कहाँ पर है, जहाँ पर माता सीता ने तपस्या की थी, तो वो सीतावनी कहाँ पर है, तो ये भी कहाँ पर रहेगी, रामनगर गर्जिया में ही। चलिए ठीक है। फिर देखिए गर्जिया के पास स्थित ढिकुली में कत्यूरी कत्यूरियों की राजधानी थी। ढिकुली से बौद्धकालीन मूर्तियाँ भी मूर्तियाँ भी मिलती हैं। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, आने वाले एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि ढिकुली में किन शासकों की राजधानी थी। रामनगर के पास जो ढिकुली है वहाँ पर किसकी राजधानी थी, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, कत्यूरियों की यहाँ पर राजधानी थी। और ढिकुली से ही बौद्धकालीन मूर्तियाँ मिली हैं। ऐसे आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, आपसे पूछा जाएगा बताइए इनमें से किस जगह पर बौद्धकालीन मूर्तियाँ मिलती हैं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, ढिकुली से। उसके बाद देखिए घोड़ाखाल, घोड़ाखाल भी कहाँ पर है, नैनीताल में। और देखिए नैनीताल से मात्र पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर है। और देखिए यहाँ पर जो घोड़ाखाल जो रहेगा ना, ये प्रसिद्ध क्यों है, यहाँ पर न्यायकारी ग्वैल या गोलू देवता का मंदिर है। देखिए गोलू देवता की जहाँ जहाँ पर भी बात होगी ना, तो वहाँ पर आपको क्या करना है, न्याय से संबंधित क्वेश्चन बनने की संभावना ही रहती है, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है गोलू देवता से, तो न्याय से संबंधित क्वेश्चन बनता है। तो जो घोड़ाखाल रहेगा वो प्रसिद्ध है ग्वैल या गोलू देवता के मंदिर के लिए। तो क्वेश्चन बनेगा कि घोड़ाखाल में किस देवता का मंदिर है, तो गोलू देवता के मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। वैसे मैंने आपको बताया था उत्तराखंड में गोलू देवता का मंदिर कहाँ कहाँ पर है, एक मैंने आपको बताया था श्रीनगर कंडोलिया, जो कंडोलिया जो नाम है उस जो गुरु देवता का मंदिर है उसको कंडोलिया के नाम से वहाँ पर जाना जाता है। कहाँ पर बताया था मैंने? एक श्रीनगर में। एक मैंने आपको कहाँ बताया था? अल्मोड़ा में। अल्मोड़ा में कौन सा मंदिर था? ये था चितई मंदिर अल्मोड़ा में। एक था चंपावत में। तो ये चार जगह यहाँ पर मुख्यतः हमको गुरु देवता के मंदिर देखने को मिलते हैं। और जो चंपावत वाला रहेगा वो धड़हीन शीर्ष की वहाँ पर पूजा की जाती है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको याद रखने हैं, सब कुछ पहले ही आपको पढ़ा चुका हूँ। अब देखिए जो घोड़ाखाल जो मंदिर है, जो यहाँ पर मंदिर है, उसका निर्माण किसने करवाया था? बाज बहादुर चंद ने। उसके बाद देखिए 21 मार्च 1966 को जयमल सिंह के प्रयासों से सैनिक स्कूल घोड़ाखाल की स्थापना हुई थी। दोस्तों ये क्वेश्चन भी आ, आ जाता है कि कुमाऊं में सैनिक स्कूल कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है? घोड़ाखाल में। मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, इसकी स्थापना वर्ष से पूछ लेता है, स्थापना वर्ष याद रखना है। 1966 में सैनिक स्कूल घोड़ाखाल की स्थापना होती है, पूछी गई है एग्जाम में ये डेट याद रखेंगे। 21 मार्च 1966 को सैनिक स्कूल घोड़ाखाल की स्थापना होती है और किसने की थी? जयमल सिंह ने इसकी स्थापना की थी, ये बात आपको याद रखनी है। उसके बाद देखिए 1955 में क्या होता है, 1955 में नेपाल के एक प्रधानमंत्री थे, उनका नाम क्या था? मैं लिख देता हूँ यहाँ पर गिरिजा, अगर नोट करना चाहे तो कर सकते हैं, गिरिजा प्रसाद, गिरिजा प्रसाद कोइराला, ये एक नेपाल के प्रधानमंत्री थे। तो तत्कालीन नेपाल के प्रधानमंत्री गिरिजा प्रसाद कोइराला 1955 में यहाँ पर आते हैं और एक घंटी यहाँ पर समर्पित करते हैं। कहाँ पर? घोड़ाखाल में। तब से जो ये स्थल था, जो घोड़ाखाल वाला स्थल था, इसको और भी प्रसिद्धि प्राप्त हो गई। तो होता है ना जैसे कि कोई भी विदेश का प्रधानमंत्री हो या राष्ट्रपति हो, किसी दूसरे देश में जाता है और वहाँ के प्रमुख स्थल पर या किसी भी स्थल पर वो चले जाए। अब देखिए कोई प्रधानमंत्री, देखिए अगर कोई विदेश का मंत्री या विदेश का राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री भारत देश में आता है और वो किसी भी स्थल पर जाता है तो उस स्थल की कवरेज आप लोग देखते होंगे टीवी में, अखबारों में, हर जगह आती है, तो वो स्थल प्रसिद्ध हो जाता है। तो घोड़ाखाल मंदिर में आते हैं 1955 में गिरिजा प्रसाद कोइराला, जो कि नेपाल के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए काला ढूंगी कहाँ पर है? काला ढूंगी कहाँ पर है? ये भी नैनीताल जनपद में ही आता है। देखिए यह जिम कार्बेट का मकान व संग्रहालय है। यहाँ पर जिम कार्बेट का मकान व संग्रहालय है। कई बार दोस्तों क्वेश्चन आ भी चुका है कि जिम कार्बेट का मकान व संग्रहालय कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर हो जाएगा? काला ढूंगी में। लैंड्स एंड एक पर्यटन स्थल है, ये कहाँ पर रहेगा? ये भी नैनीताल में ही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लैंड्स एंड पर्यटन स्थल कहाँ पर रहेगा? नैनीताल जनपद में। मूक शहर या साइलेंट सिटी के नाम से उत्तराखंड के किस जगह को जाना जाता है? तो ये मुक्तेश्वर रहेगा। कभी कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं जो उच्च न्यायालय भवन नैनीताल में है, उसकी हम लोग बात कर लेते हैं। चलिए ठीक, तो देखिए अट्ठारह सौ सतानवे में नैनीताल हाईकोर्ट भवन की नींव पड़ी और 1900 ईस्वी में राजभवन बनकर तैयार हो गया। जो नैनीताल का जो राजभवन है उसकी जो नींव पड़ी थी अट्ठारह सौ सतानवे में पड़ती है और 1900 में यह राजभवन बनकर तैयार हो जाता है। देखिए British lieutenant governor sir Santoni मैकडोनल्ड ने इसका निर्माण करवाया था। इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार आ भी चुका है कि जो नैनीताल का उच्च न्यायालय भवन है उसका निर्माण किसने करवाया था, तो ये करवाया था सर सैंटोनी मैकडोनल्ड ने। और इसकी शैली कैसी है? इसकी शैली है गौथिक शैली है। और देखिए यह राजभवन बर्किंघम पैलेस की तर्ज पर बना हुआ है। इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि जो नैनीताल का जो उच्च न्यायालय भवन है वो किस आ, किस पैलेस की तर्ज पर बना हुआ है, तो ये बर्किंघम पैलेस की तर्ज पर बना हुआ है। और देखिए जो इसका डिजाइन रहेगा वो डिजाइन किसने तैयार किया था? स्टीवंस और ऑरिटर ने इसका डिजाइन तैयार किया था। फिर देखिए राजभवन के पास एक गोल्फ कोर्स 1926 में बना, जिसकी शुरुआत गवर्नर मैलकम ने की थी। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो नैनीताल का जो उच्च न्यायालय भवन है उसके पास एक गोल्फ कोर्स का निर्माण कब होता है, तो 1926 में होता है। और इसकी शुरुआत किसने की थी? वो की थी गवर्नर मैलकम ने। फिर देखिए राजभवन में रहने वाले प्रथम ब्रिटिश गवर्नर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो उच्च न्यायालय जो राजभवन वहाँ जो नैनीताल बनता है उस राजभवन में रहने वाले प्रथम ब्रिटिश गवर्नर कौन थे? वो थे मैकडोनल्ड। और देखिए प्रथम भारतीय गवर्नर ये रही थी सरोजिनी नायडू। प्रथम भारतीय गवर्नर रहेंगे सरोजिनी नायडू और प्रथम ब्रिटिश गवर्नर कौन रहेंगे जो यहाँ पर रहे थे वो थे मैकडोनल्ड। चलिए ठीक है, समझ में आ गया होगा आपके, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए हम लोग बात कर लेते हैं नैनीताल जनपद में जो ताल हैं, जो झीलें हैं, उनके बारे में हम लोग बात करते हैं। काफ़ी सारी यहाँ पर तालें हैं, काफ़ी सारी यहाँ पर झीलें हैं। तो देखिए पहले हम लोग बात कर लेते हैं नैनीताल की। नैनीताल जगह का नाम भी है। देखिए समझिए इस चीज़ को, नैनीताल एक प्रॉपर जगह का नाम भी है। जैसे कि देखिए एक देखिए ऐसे मैं आपको समझाता हूँ, ये है नैनीताल डिस्ट्रिक्ट पूरा, यह है नैनीताल जिला। इस नैनीताल जिला में यहाँ पर है नैनीताल, हम लोग मान लेते हैं कि यह है हमारा नैनीताल एक प्रॉपर जगह है। इसी नैनीताल में एक नैनीताल झील है जिसको नैनी झील भी बोलते हैं। तो देखिए नैनीताल जिला भी है, नैनीताल प्रॉपर जगह का नाम भी है और एक नैनीताल झील भी है। तो देखिए इस चीज़ को आप लोग आप लोगों को समझना है। चलिए समझ गए होंगे आप। तो देखिए इस इसको नैनीताल और नैनी झील दोनों नामों से जाना जाता है, इसको भी नोट कर लेंगे। नैनी झील आ गया, पता लगा आप लोग सोचे कि नैनी झील तो मैंने कहीं पर बोला ही नहीं, क्या पूछ लिया ऐसा। तो नैनीताल को ही नैनी झील या नैनीताल दोनों ही नाम से इसको जाना जाता है। तो नैनीताल देखिए इस झील को स्कंद पुराण के मानस खंड में त्रिऋषि सरोवर कहा गया है। दोस्तों क्वेश्चन एग्जाम में आ भी चुका है कि किस सरोवर को त्रिऋषि सरोवर कहा गया है, तो ये कहा गया है नैनीताल में। नैनीताल को अगर पूछ ले कि कहाँ पर किस मतलब किस ग्रंथ में कहा गया है, तो मानस खंड में कहा गया है। मानस खंड स्कंद पुराण के अंतर्गत ही आता है, तो मानस खंड में कहा गया है। चलिए ठीक है। और देखिए यहाँ पर से ध्यान देने वाली बात एक है, जैसे कि ये पूरी नैनीताल झील है, तो जो इस नैनीताल झील का जो ऊपरी हिस्सा है इसको बोला जाता है मल्लीताल, और जो निचला हिस्सा है इसको बोला जाता है तल्लीताल। अब देखिए सोचिए, अगर एग्जाम में आपके एग्जाम में आ जाता है कि उत्तराखंड में मल्लीताल कहाँ पर है या उत्तराखंड में तल्लीताल कहाँ पर है, अगर आपने पढ़ाई नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, तो आप लोग गलत कराएंगे। तो मल्लीताल और तल्लीताल नैनीताल को दो भागों में बांटा गया है। मतलब देखिए कोई दीवार नहीं है यहाँ पर, बस ऐसे ही मतलब ये ऊपर का इलाका है, नीचे का इलाका है, तो इसको तल्लीताल और मल्लीताल में बांट लिया गया है। आसानी मतलब लोगों की अपने एड्रेस के लिए कह सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबा एरिया है ना वो, तो मल्लीताल और तल्लीताल इसको बोला जाता है, याद रखेंगे। मल्लीताल और तल्लीताल कहाँ पर हो जाएंगे? ये हो जाएंगे नैनीताल में। यह झील समुद्र तल से 1938 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और देखिए इसकी लंबाई की हम लोग बात करते हैं तो 1430 मीटर इसकी लंबाई है, चौड़ाई चार सौ पैंसठ मीटर है और गहराई है 16 से 26 मीटर। याद रख लेंगे। वैसे ये बहुत जो झील है विश्व स्तर पर ही बहुत विख्यात है, तो इसकी लंबाई, चौड़ाई और गहराई याद रख लेंगे। इस झील के चारों ओर सात पर्वत हैं। तो सात पर्वतों के दोस्तों नाम मैंने आपको पिछली वीडियो में ही बताए थे। देखिए कौन कौन से हैं, आयरपात, देवपात, हाडीवादी, चीना या चाइना पीक, स्नो स्नोव्यू, आलम सरिया कांटा और शेर का डाडा। तो ये सात पहाड़ियों के नाम आपको याद रखने हैं। इनमें से किसी भी पहाड़ी का नाम आपसे पूछा जा सकता है। और चाइना पीक तो दोस्तों आ भी चुका है एग्जाम में कई बार, कहाँ पर है करके, तो ये आपको याद रखना है। और देखिए इन सब में, इन सब इन, इनमें सबसे ऊंचा चाइना या नैना पीक है। देखिए चाइना पीक है ना ये वाला, इसको नैना पीक भी बोला जाता है। तो ये बात आपको याद रखनी है। जो ये चाइना पीक रहेगा इसी को नैना पीक भी कहा जाता है। पिछली वाली वीडियो में मैंने आपको लिखवाया था कि जो नैनीताल की सबसे ऊंची चोटी है वो है नैना पीक, तो वहाँ पर मैंने आपको ये नहीं लिखवाया था, ये दोनों को एक ही नाम से जाना जाता है। तो नोट कर लेंगे इसको भी कि जो यहाँ जो सबसे ऊंची चोटी रहेगी चाइना या नैना पीक रहेगी, जिसकी जो ऊंचाई है वो है दो हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर, छब्बीस सौ ग्यारह मीटर। फिर देखिए नैनीताल झील के दक्षिण पूर्वी भाग से बलिया बलिया नदी निकलती है। ये दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन कैसे बनेगा कि नैनीताल झील के दक्षिण पूर्वी भाग से या नैनीताल झील से कौन सी नदी निकलती है, तो ये निकलती है बालिया नदी। और देखिए जो नैनीताल झील है उसके तट के पास इस झील की ऊपरी सतह कुकरमकरी शैवाल से आच्छादित रहती है। हालांकि ऐसे क्वेश्चन बनते नहीं है, फिर भी नोट कर लीजिए। और देखिए सबसे महत्वपूर्ण बात जो कि बार बार दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि यहाँ की खोज किसने की थी। देखिए पिछली वाली वीडियो में सारी रामायण मैं आपको बता चुका हूँ। जो भी नैनीताल नैनी झील से संबंधित जो भी रामायण थी, जितनी भी इसकी बातें थी, वो सब कुछ मैं आपको पहले डिस्कस कर चुका हूँ। तो दोबारा डिस्कस करने में कोई फ़ायदा नहीं है। सब कुछ मैं आपको नैनीताल की खोज के बारे में, नैनी झील की खोज के बारे में पार्ट फर्स्ट में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो दोबारा उस चीज़ के बारे में क्या डिस्कस करना, बस इतना जान लीजिए। अठारह सौ इकतालीस में पी बैरन ने नैनीताल या नैनीताल झील की खोज की थी। कब? अठारह सौ इकतालीस ईस्वी में। ज़्यादा डिटेल में अगर आपको ये चीज़ चाहिए, दो बार पहले पढ़ा चुका हूँ डिटेल में, एक ब्रिटिश काल में और एक इससे पिछली वाली वीडियो में, यानी कि नैनीताल पार्ट फर्स्ट में इस चीज़ को मैं पहले भी बता चुका हूँ। और देखिए मान्यता अनुसार इस झील का निर्माण शिव की पत्नी सती का नयन गिरने से हुआ है, जिससे यहाँ नैना देवी शक्तिपीठ की प्रतिष्ठा हुई थी। ये भी मैं आपको पिछली वाली वीडियो में बता चुका हूँ। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे। फिर देखिए हम लोग बात कर लेते हैं भीमताल की। ये झीलें बहुत बड़ी हैं उत्तराखंड की। भीमताल झील देखिए कुमाऊं क्षेत्र की सबसे बड़ी झील है ये, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुमाऊं क्षेत्र की सबसे बड़ी झील, देखिए बड़ी का मतलब क्या है, क्षेत्रफल में बड़ा होना, क्षेत्रफल में बड़ा होना। तो कुमाऊं क्षेत्र की जो सबसे बड़ी झील हो जाएगी कौन सी जाएगी, वो हो जाएगी कौन सी, भीमताल। इस झील का संबंध महाभारत कालीन भीम से लगाया जाता है। जो पांडव थे उन्हीं पांडवों में एक भीम भी थे, तो उन्हीं इन्हीं भीम से इस झील का संबंध लगाया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जब यहाँ पर से पांडव लोग गुजर रहे थे पांच भाई, तो उन्हें प्यास लगी, तो भीम जो थे उन्होंने यहाँ पर एक गदा मारा और एक तालाब का निर्माण हो गया। ऐसी कुछ बातें हमको, पौराणिक कथाएं हमको सुनने को मिलती हैं। तो क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि महाभारत कालीन भीम का संबंध किस ताल से है, तो आप लोग नाम से इसको जज कर सकते हैं, भीमताल। फिर देखिए जो लंबाई हो जाएगी याद रखेंगे, जैसे कि कुमाऊं क्षेत्र की सबसे बड़ी झील है तो इसकी लंबाई आप लोग याद रखिए सोलह सौ चौहत्तर मीटर इसकी लंबाई है, चौड़ाई है चार सौ सैंतालीस मीटर और गहराई है छब्बीस मीटर। फिर देखिए आकार की हम लोग बात करते हैं तो इसका आकार जो रहेगा त्रिभुज के आकार का इसका आकार रहेगा, या हम लोग कहें त्रिभुजाकार इसका आकार रहेगा। इस झील के बीच में एक टापू है जिस पर रेस्टोरेंट है। देखिए जो भीमताल झील है ना, इस प्रकार की कुछ लंबी सी झील है भीमताल झील, इसके बीच में बिल्कुल यहाँ पर एक टापू है। देखिए यहाँ पर टापू से जाने के लिए कोई जगह नहीं है, कोई जगह नहीं है। यहाँ पर जो लोग, जो भी लोग जाते हैं बिल्कुल नाव के द्वारा यहाँ पर जाते हैं। यहाँ पर जो भी जाएगा नाव के माध्यम से यहाँ पर जाते हैं। तो ये बिल्कुल टापू है बीचों बीच में। ऐसे दोस्तों यहाँ पर आपको क्यों बता रहा हूँ, ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं कि उत्तराखंड में किस झील के बीचों बीच में एक टापू है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा भीमताल झील के बीचों बीच में एक टापू है और जहाँ पर एक रेस्टोरेंट भी है। और जहाँ पर हम लोग कैसे जाते हैं, यहाँ पर नाव से हमको जाना पड़ता है, क्योंकि कोई रास्ता नहीं यहाँ पर, कोई रास्ता नहीं, चारों ओर से कोई रास्ता नहीं यहाँ पर, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर जाने का एक ही रास्ता है और वो है नाव के द्वारा। फिर देखिए यह ताल कमल और कमलकड़ी के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा? भीमताल। इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन। इस झील का जल निकटवर्ती बाराखेड़ी गधरे, गधरे में होकर गौला नदी में मिलता है। तो दोस्तों आप देखिए जब इतनी बड़ी झील है तो उसका, उस झील का जल कहीं ना कहीं से तो निकासी होगी ना उसकी। तो देखिए बाराखेड़ी गधेरा है, इस गधेरे में बहता है और यहाँ से गौला नदी में मिल जाता है। तो क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे बन जाते हैं जो भीमताल झील का जल है वो किस नदी में जाकर मिलता है, तो गौला नदी में जाकर मिल जाता है, और किसके माध्यम से, बाराखेड़ी गधेरे के माध्यम से। नौकुचिया झील की हम लोग बात करते हैं। काफ़ी बार दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि नौकुचिया झील, देखिए कहीं कहीं पर ऐसे लिखा हुआ है नौकुचिया झील, ऐसे करके छौ की जगह चौ लगा रहता है, नौकुचिया झील कहीं कहीं पर ऐसे भी लिखा रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। किताबों में आपको नौकुचिया झील देखने को मिलेगा। तो यह कुमाऊं की सबसे गहरी झील है। सबसे बड़ी झील अगर आपसे पूछे तो भीमताल, सबसे गहरी अगर आपसे पूछे तो नौकुचिया ताल। नौ कोने इस झील के हैं। देखिए उत्तराखंड में नौ कोनों वाला ताल कौन सा है? अभी तक इससे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा कोनों वाला ताल है उत्तराखंड का ही। उत्तराखंड में जो नौकुचिया ताल है सबसे ज़्यादा कोनों वाला ताल है। छः कोनों वाला ताल हमने गढ़वाल में पढ़ा था, डोडी ताल, और छः कोनों वाला ताल अभी हम लोग एक और पढ़ेंगे। तो जो नौकुचिया ताल रहेगा ये रहेगा सबसे गहरा ताल रहेगा कुमाऊं क्षेत्र का, और नौ कोने हैं इसके। और गहराई की हम लोग बात करते हैं चालीस मीटर इसकी गहराई है, याद रखेंगे क्योंकि सबसे गहरा ताल है। और लंबाई नौ सौ पचास मीटर है और चौड़ाई कितनी है छः सौ अस्सी मीटर। इसको सनत कुमार सरोवर भी कहा गया है। नोट करेंगे किस ताल को सनत कुमार सरोवर भी कहा गया है, तो ये कहा गया है नौकुचिया ताल को। इंपॉर्टेंट दोस्तों ये क्वेश्चन रहेगा।
तो ऐसे क्वेश्चन दोस्तों बन जाते हैं जैसे पूछा जाएगा आपसे सनत कुमार सरोवर कहाँ है। सोचिए आपके ऑप्शन में नौकुचिया ताल नहीं है, डायरेक्ट आपसे पूछ ले सनत कुमार सरोवर कहाँ है। तो ऐसे क्वेश्चन बनने की संभावना काफ़ी रहती है। तो कहाँ पर रहेगा? नैनीताल में। अब देखिए जैसे कि नौकुचिया ताल है, इसके नौ कोने हैं। ऐसी मान्यता है कि इसके नौ कोनों को एक साथ नहीं देखा जा सकता है, मतलब कि कुछ ऐसी संरचना इस ताल की है, एक साथ इसके नौ कोनों को नहीं देखा जा सकता है। पुराने समय में ऐसी मान्यता थी, अगर कोई भी व्यक्ति इसके नौ कोनों को एक बार में एक बार में एक जगह से खड़े होकर नौ कोनों को एक साथ देख लेता है तो एक साल के अंदर उसकी मृत्यु हो जाती थी। ऐसी मतलब पहले के समय में ऐसी मान्यताएं थी, ऐसी प्रचलित बातें थी। तो और वर्तमान में अगर कितनी भी कोशिश कर ली जाए तो कहीं से भी आप लोग देख लें इसको, तो नौ कोनों को इसको इसके नौ कोनों को एक साथ नहीं देख सकते हैं। फिर देखिए पक्षियों के निवास के लिए यह झील उत्तम है, विदेशी पक्षी भी यहाँ देखे जा सकते हैं। देखिए पक्षियों के निवास के लिए ये जगह, ये जो झील है उत्तम है। तो ये दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बनेगा कि कुमाऊं की कौन सी झील है, उत्तराखंड की कौन सी झील पक्षियों के निवास के लिए अति उत्तम है और विदेशी पक्षी भी यहाँ देखे जा सकते हैं। तो ये कौन सी हो जाएगी? ये हो जाएगी नौकुचिया ताल। फिर देखिए भूवैज्ञानिकों के अनुसार इसकी रचना कैसी है? हिमयुगीन है और पुष्कर तीर्थ व हर की पैड़ी, हर की पौड़ी की तरह यह महत्व वाला ताल है। देखिए क्वेश्चन दोस्तों ऐसे बनेगा कि पुष्कर तीर्थ व हर की पौड़ी की तरह जो इन, इन जगहों का जो महत्व है, पुष्कर तीर्थ और हर की पैड़ी का, इन्हीं की तरह इन इसी इसी महत्व का ताल, ऐसे ही महत्व का ताल, ऐसे ही मान्यता का ताल उत्तराखंड में कौन सा है? तो ये हो जाएगा नौकुचिया ताल। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर आता है सात ताल। यह कुमाऊं क्षेत्र की सबसे रमणीक झील है। क्वेश्चन दोस्तों ऐसे बन सकता है, डायरेक्ट लिखा हुआ है किताबों में कि जो सात ताल है वह कुमाऊं क्षेत्र की सबसे रमणीक झील है। फिर देखिए पहले यहाँ सात तालें थी जिनमें से कुछ वर्तमान में सूख चुकी हैं। देखिए कौन कौन सी देख लेते हैं। नल दमयंती ताल, नल दमयंती ताल, लक्ष्मण ताल, गरुड़ या पन्ना ताल, राम ताल, सीता ताल, पूर्ण ताल और भरत ताल। तो सात तालें यहाँ पर पहले थी जिनमें से वर्तमान में कुछ सूख चुकी हैं, तीन चार सूख चुकी हैं, कुछ यहाँ पर बची हुई हैं। तो आपको ये याद रखना, देखिए यहाँ पर से आपके सात तालें और जुड़ गई। नैनीताल में देखिए सात तालें और जुड़ गई, सात तालों का एक समूह है ये। जैसे कि ऐसे करके एक जी कोई मान लेते कोई पहाड़ है, ऐसे करके पहाड़ है कोई, तो यहाँ पर इस सात तालों का बिल्कुल समूह बना हुआ है। इस प्रकार से एक सात तालों का समूह बना हुआ है। और कहा यह जाता है कि जो सात ताल हैं ये आपस में एक दूसरे के माध्यम से नीचे किसी सुरंग के द्वारा जुड़े हुए हैं, मतलब कोई आंतरिक सुरंग होगी उसके द्वारा ये सात ताल आपस में जुड़े हुए हैं, ऐसा भी कहा जाता है। इससे हमें कोई मतलब नहीं है, ऐसे क्वेश्चन नहीं बनेगा। आपको याद रखना है कि नल दमयंती ताल कहाँ पर है, लक्ष्मण ताल कहाँ पर है, गरुण या पन्ना ताल, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। गरुण या पन्ना ताल, राम ताल, सीता ताल, पूर्ण ताल और भरत ताल, ये सब कहाँ पर हो जाएंगे? ये सब नैनीताल जनपद में ही है। और देखिए इसके अलावा यहाँ एक शत्रुघ्न ताल भी है, तो ये सब आपको याद रखना है। यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बनते रहते हैं। फिर देखिए नैनीताल से आने वाली वालियागाड़ नदी के माध्यम से इन तालों का जल गौला नदी में चला जाता है।
तो जो सात ताल हैं, यानी कि सात ताल जो है, सात ताल में देखिए जगह का जगह का नाम तो सात ताल है, सात तालें भी हैं वहाँ पर। तो इन सात तालों का जो जल है वो गौला नदी में चले जाएगा। तो क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि जो सात तालें हैं उनका जो जल है वो किस नदी में जाकर गिरता है, तो गौला नदी में जाकर गिरता है। किस नदी के माध्यम से होकर, तो वो रहेगी वालियागाड़ नदी के माध्यम से। उसके बाद देखिए सात ताल की तुलना इंग्लैंड के वेस्ट मोरलैंड से की जाती है। वैसे बेस्ट नहीं होगा, वेस्ट मोरलैंड से की जाती है। किसकी? सात ताल की तुलना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड की किस झील की तुलना इंग्लैंड के वेस्ट मोरलैंड से की जाती है, तो ये रहेगा सात ताल। फिर देखिए अमेरिकी मिशनरी स्टेनले जोन्स का आश्रय सात ताल के पास ही है। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों कभी कभी बन जाते हैं कि जो अमेरिकी मिशनरी थे वो स्टेनले जोन्स, उनका जो आश्रम है वो किस ताल के पास में है या किस ताल के किनारे है, तो वो किस ताल के किनारे रहेगा? सात ताल। देखिए फिर हम लोग बात करते हैं नल दमयंती ताल की। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है नल दमयंती ताल, यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर जनश्रुति है कि यहाँ पर मतलब मछलियाँ पकड़ नहीं पकड़ी जा सकती हैं, ऐसी कोई जनश्रुति है यहाँ पर। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बन सकता है कि उत्तराखंड की किस ताल में से झील नहीं पकड़ी जाती हैं, तो वो रहेगी नल दमयंती ताल में से झील नहीं पकड़ी जाती हैं। और इस देखिए इस ताल के पांच कोने हैं, नल दमयंती ताल के कितने कोने हैं? पांच कोने हैं। और देखिए इसको पंचभुजाकार हम लोग बोलेंगे। उत्तराखंड की किस झील का आकार पंचभुजाकार है, तो ये किसका रहेगा? ये रहेगा नल दमयंती ताल का। आकार की हम लोग बात करते हैं तो अश्वखुर के समान इसका आकार है। दोस्तों बार बार ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। यहाँ पर जो बच्चे सबसे ज़्यादा कंफ्यूज आते हैं एग्जाम में, एक आता है खुरपा ताल क्योंकि इसकी जो आकृति जानवर के खुर के समान है, एक आता है नल दमयंती ताल, जो इसका आकार रहेगा वो कैसा रहेगा? अश्वखुर के समान। तो दोनों अलग अलग हैं। ये नल दमयंती ताल का जो आकार रहेगा वो कैसा रहेगा? अश्वखुर के समान रहेगा। और खुरपा ताल देखिए, खुरपा खुरपा ताल से यहाँ से एक क्वेश्चन और बन सकता है। इसके चारों ओर सीढ़ीनुमा सीढ़ीनुमा खेत हैं और इसका आकार कैसा रहेगा? इसका जो आकार रहेगा वो जानवर के खुर के समान रहेगा। तो सारे टॉपिक आपको यहाँ पर से लिखने हैं। और ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि नल दमयंती नल दमयंती ताल के कितने कोने हैं या पांच कोनों वाला ताल इनमें से कौन सा है। आपके सामने चार ऑप्शन रहेंगे, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? नल दमयंती ताल। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए अगला आता है नल ताल। नल ताल कहाँ पर है? ये भी है नैनीताल में ही। देखिए नल ताल को कमल ताल भी कहते हैं। तो दोस्तों ऐसे करके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ये कभी कभी नल ताल लिखा रहेगा ऑप्शन में, कभी कभी कमल ताल लिखा रहता है। तो नल ताल से पूछ ले, कमल ताल से पूछ ले, आप लोग समझ जाएंगे। या आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि नल ताल को किस नाम से जाना जाता है, तो कमल ताल के नाम से जाना जाता है। फिर देखिए सूखा ताल, मलबा ताल, सड़िया ताल और हरीश ताल, ये सब कहाँ पर हो जाएंगे? नैनीताल में। देखिए हरीश ताल को ना हत्यारी ताल के नाम से भी जाना जाता है। हत्यारी ताल जो राजस्व जो अभिलेख हैं, वैसे तो इसको हरीश ताल बोला जाता है, लेकिन जो यहाँ के जो राजस्व अभिलेख हैं उन राजस्व अभिलेखों में इसको हत्यारी ताल के नाम से ही जाना जाता है। क्योंकि हरीश ताल से भी मेरा काफ़ी गहरा लगाव है, काफ़ी गहरा संबंध है हरीश ताल से। यही मेरी जो मैंने आपको पिछली वाली वीडियो में बताया था ना कि नैनीताल में मेरा जन्म हुआ है और हरीश ताल जो रहेगा वो एक गांव का नाम भी है और एक ताल का नाम भी है, तो उसी हरीश ताल में मेरा जन्म हुआ है, तो इसको हत्यारी ताल के नाम से भी जाना जाता है।
बाकी हत्या हत्या से कोई संबंध नहीं है ऐसा, ये मत समझना कि यहाँ पर काफ़ी हत्याएं हुई होंगी, बस कैसी नाम पड़ गया है इसका। तो हरीश ताल पूछ लिया, हत्यारी ताल, हत्यारी ताल पूछ ले, आपको उत्तर क्या देना है, नैनीताल जनपद। और देखिए एक आता है सूखा ताल, तो एक आता है नैनीताल में, एक कहाँ पर आता है, चंपावत में। ये आपको मैंने चंपावत वाली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि जो चंपावत रहेगा, जो चंपावत रहेगा वो उसमें एक सूखा ताल है चंपावत में, और एक सूखा ताल कहाँ पर है, वो है कहाँ पर, नैनीताल जनपद में। तो दो जनपदों में सूखा ताल है। तो सूखा ताल, मलबा ताल, सड़िया ताल, हरीश ताल, ये सब कहाँ पर हो जाएंगे, नैनीताल जनपद में। फिर हम लोग बात करते हैं लुखमा ताल की। लुखाम, देखिए इसको कहीं लुखाम ताल लिखा है, लुखाम ताल, लुखाम ताल, लुखाम ताल। देखिए जैसे कि ना मैंने आपको बताया हरीश ताल, ये वाली ताल, ये हरीश ताल जैसे कि एक जगह ये पर है, यहाँ पर है, एक ताल यहाँ पर है, और एक बीच में पहाड़ है, और एक ताल यहाँ पर है, एक बड़ा सा पहाड़ है यहाँ पर, पहाड़ के दोनों ओर यहाँ पर पहाड़ है। और कैसा कहा यह जाता है कि ये दोनों ताल भी आपस में अंदर ही अंदर से कहीं ना कहीं से एक दूसरे से सुरंग के माध्यम से जुड़े हुए हैं। तो लुखाम ताल, लुखमा ताल और हरीश ताल, सड़िया ताल, मलबा ताल, सूखा ताल सब कहाँ पर हो जाएंगे, नैनीताल में। और एक सूखा ताल कहाँ पर है, चंपावत में। अब हम लोग बात कर लेते हैं जलप्रपात की, यानी कि वाटरफॉल। देखिए भालूगाड़ जलप्रपात कहाँ पर हो जाएगा, मुक्तेश्वर नैनीताल में। फ्रीकी झरना कहाँ पर हो जाएगा, कालाढूंगी नैनीताल में। ये जगह का नाम छोड़ दीजिए, नैनीताल याद रखिए बस, इतना काफ़ी है। फिर देखिए वुडलैंड वाटरफॉल नैनीताल में, कार्बेट जलप्रपात कई बार दोस्तों एग्जाम आ भी चुका है, तो कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान नैनीताल में है ये। ढोकरे झरना कहाँ पर है, नैनीताल में। सुभाष धारा झरना कहाँ पर है, नैनीताल में। लाडुआगढ़ जलप्रपात कहाँ पर है, तो ये भी नैनीताल में है। तो ये जलप्रपात कुछ नैनीताल के हैं, इनको याद रखेंगे। उसके बाद देखिए कुछ दर्रे आते हैं, शायद मैंने दर्रे वाली वीडियो में करवाए थे, नहीं करवाए थे, मुझे ध्यान नहीं आ रहा इतना, लेकिन मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। चिलकिला दर्रा, याच याचला किला दर्रा, चौकीघाट दर्रा, बमोरी दर्रा और चोरगलिया दर्रा, ये सब कहाँ पर जाएंगे, नैनीताल जनपद में। इंपॉर्टेंट है ये, चोरगलिया दर्रा, बमोरी दर्रा, चौकीघाट, याच याचल किला दर्रा, चिलकिला दर्रा, सब कहाँ पर जाएंगे, नैनीताल में। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए हम लोग बात कर लेते हैं नैनीताल जनपद के मंदिरों की। देखिए सबसे पहले आता है नैना देवी मंदिर। नैना देवी जो मंदिर रहेगा ना, वो जो मल्ली ताल है, जो मल्ली ताल का जो ग्राउंड है बिल्कुल उसी के पास बना हुआ है, मतलब ताल से सटा हुआ है ये, जो ताल है उसी ताल से बिल्कुल सटा हुआ है ये। तो देखिए जो नैना देवी मंदिर रहेगा वो नैनीताल में मरली ताल के पास है, बिल्कुल ताल के पास ही, बिल्कुल ताल ही बना हुआ है, समझ लीजिए ताल के किनारे बना हुआ है ये। तो नैना देवी मंदिर कहाँ पर रहेगा, ये रहेगा नैनीताल में। और देखिए जो इसका निर्माण करवाया था पिछली वाली वीडियो में, मैं इसके बारे में भी काफ़ी चर्चा मैंने की थी। तो देखिए निर्माण इसका करवाया था मोतीलाल शाह ने, कहीं कहीं पर मोतीराम शाह भी लिखा हुआ है, एग्जाम में जो नाम आपको दी जाए टिक कर देंगे। ऐसा मैंने आपको बताया था, किसी किसी किताब में देखने को मिलता है कि 1842 में क्या होता है, इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था किसके द्वारा, मोतीलाल शाह के द्वारा। जैसे कि मैंने आपको बताया ना पिछली वाली वीडियो में कि जो बैरन था, पी बैरन, उसने नैनीताल को बसाने की जिम्मेदारी किसको दी थी? वो दी थी मोतीलाल शाह को। तो इन्हीं मोतीलाल शाह के द्वारा 1842 में यहाँ पर एक मंदिर का निर्माण करवाया गया। वो मंदिर कौन सा था? नैना देवी मंदिर। फिर देखिए 1880 में क्या होता है, यहाँ पर भीषण भूस्खलन होता है और यह मंदिर नष्ट हो जाता है और 1882 में इसकी पुनः स्थापना की जाती है। तो ऐसे क्वेश्चन दोस्तों बहुत आते हैं एग्जाम में कि नैना देवी मंदिर भूस्खलन में कब नष्ट हो गया था, तो 1880 में, और नैना देवी मंदिर की पुनः स्थापना कब की गई, तो ये कब की गई थी? 1882 में। फिर देखिए कैंची धाम, कैंची धाम जैसे कि काफ़ी प्रसिद्ध जगह है और देश विदेशों से यहाँ पर पर्यटक आते हैं। मार्क जुकरबर्ग हो, प्रियंका चोपड़ा हो, दीपिका पादुकोण हो, मतलब काफ़ी लोग यहाँ पर आ चुके हैं। मार्क जुकरबर्ग तो यहाँ के बहुत ही बड़े भक्त हैं बाबा नीम करौली के, तो वो भी यहाँ पर आए थे एक बार, फेसबुक के संस्थापक। तो कैंची धाम उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में कैंची नामक स्थान पर बाबा नीम करौली महाराज द्वारा यहाँ पर एक वैष्णव मंदिर की स्थापना की गई थी। अब देखिए एक बात यहाँ पर से और समझिए, किसी किसी किताब में ये लिखा हुआ है कि उन्नीस सौ बासठ में बाबा नीम करौली कैंची धाम पर आते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन तो बनेगा नहीं कि कब आए थे, कैसे आए थे, क्योंकि ये विवादित बातें हैं, अलग-अलग किताबों में अलग-अलग डेट जहाँ पर लिखी रहती है ना, तो वो बात विवादित हो जाती है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते नहीं है। बस आप लोग इतना याद रखिए कि जब बाबा नीम करौली हैं उनका संबंध कहाँ से रहेगा, उनका संबंध रहेगा कैंची धाम से। कैंची धाम कहाँ पर है? नैनीताल जनपद में कैंची धाम है। तो अगर आपसे ये पूछ ले बाबा नीम करौली का मंदिर कहाँ पर है या नीम करौली बाबा का मंदिर कहाँ पर है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? कैंची धाम में, जो कि कहाँ पर है? नैनीताल जनपद में। उसके बाद देखिए इस स्थान पर सोमवारी महाराज द्वारा तप किया गया और सोमवारी महाराज द्वारा बनाए गए हवन कुंड को चबूतरे से ढककर 15 जून उन्नीस सौ चौंसठ पर उन्नीस सौ चौंसठ को उस स्थान पर हनुमान मंदिर की स्थापना की जाती है। क्योंकि देखिए हनुमान मंदिर की स्थापना इसीलिए की जाती है क्योंकि जो, जो बाबा नीम करौली थे उनको हनुमान जी का अवतार माना जाता था। तो बाबा नीम करौली को किसका अवतार माना जाता था? तो ये हनुमान जी का अवतार इनको माना जाता था। चलिए ठीक है। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर एक मंदिर की स्थापना होती है हनुमान मंदिर की, और 1973 में क्या होता है, 1973 को वृंदावन में बाबा नीम करौली महाराज ने अपने शरीर का परित्याग कर दिया। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बन सकता है कि बाबा नीम करौली ने अपने शरीर का परित्याग कब किया था, 1973 में, और इनको हनुमान जी का अवतार कहा जाता है। फिर देखिए यहाँ पर से और, और बातें हम लोग देख लेते हैं। 15 जून को विशाल भंडारे का आयोजन होता है। दोस्तों काफ़ी बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ भी चुका है कि जो कैंची धाम है यहाँ पर एक विशाल मेला या फिर विशाल भंडारे का आयोजन कहाँ पर होता है। इसमें मेला भी जोड़ लेंगे, मेला ही टाइप में लगता है, एक मेला कहें। और यहाँ पर बहुत बड़ा विशाल भंडारा होता है, यहाँ पर बहुत बड़ा, लोग एक एक रात पहले यहाँ पर आ जाते हैं रहने, मतलब रहने के लिए। और आवास की भी यहाँ पर व्यवस्था है, रहने की भी यहाँ पर व्यवस्था है। जैसे कोई एक रात पहले जाना चाहता है तो रात को रहने की भी व्यवस्था है, भंडारे की भी यहाँ पर व्यवस्था होती है। और जो 15 जून का जो भंडारा है, बहुत लंबी लाइन लगती है इस मंदिर में जाने के लिए। तो 15 जून को विशाल भंडारा और विशाल यहाँ पर एक मेला लगता है। और देखिए किसी किताब में हमको ये डेट मिलती है कि 15 जून 1976 से यहाँ पर एक विशाल भंडारे का आयोजन या फिर ये मेला लगना शुरू हुआ था। तो ये डेट भी आप लोग लिख लेंगे, इंपॉर्टेंट डेट है। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
फिर देखिए घोड़ाखाल मंदिर कहाँ पर है, बता ही चुका हूँ आपको अभी। घोड़ाखाल मंदिर कहाँ पर रहेगा? नैनीताल जनपद में। किस देवता देवता से संबंधित है? तो गोलू देवता से ये संबंधित रहेगा। मुक्तेश्वर महादेव मंदिर, गांधी मंदिर और पाषाण देवी मंदिर सब कहाँ पर हो जाएंगे? नैनीताल में। भीमेश्वर महादेव मंदिर ये भीमताल झील के पास है, जो भीमताल झील है हमने पढ़ी उसी झील के पास है भीमेश्वर महादेव मंदिर है। और देखिए माँ शीतला देवी मंदिर, इस मंदिर की बड़ी मान्यता है, तो ये कहाँ पर है? हल्द्वानी में है। हल्द्वानी से जैसे ही हम लोग ऊपर जो आते हैं काठगोदाम से थोड़ी सी ऊपर जाते हैं तो थोड़ा काठगोदाम से जैसे ही पहाड़ियाँ शुरू होती हैं तो थोड़ी सी आगे जाके तीन चार किलोमीटर ऊपर को जा कर के यहाँ पर माँ शीतला देवी का मंदिर है। हैड़ाखान बाबा मंदिर, हैड़ाखान बाबा मंदिर ये रहेगा गौला नदी के तट पर। देखिए जो जमरानी परियोजना आ रही है ना, जो हम लोग देख रहे हैं जमरानी परियोजना, जमरानी परियोजना कहाँ पर बन रही है? जो हैड़ाखान बाबा मंदिर है इसी के एरिया में यहाँ पर जमरानी परियोजना बन रही है। तो जो हैड़ाखान बाबा का जो मंदिर है वो भी इस परियोजना की भेंट चढ़ जाएगा। तो जमरानी बांध परियोजना अभी वैसे प्रस्तावित है खाली, अभी मतलब कोई काम शुरू हुआ नहीं है उसमें, बहुत समय से चल रही है, उस पर बाद वाद विवाद काफ़ी चल रहा है उसमें। तो ये हैड़ाखान बाबा मंदिर भी उसकी चपेट में आएगा जब ये परियोजना मतलब शुरू किया जाएगा इसमें काम। तो जमरानी बांध परियोजना आप लोग लिख लेंगे कहाँ पर है, नैनीताल में ही है, प्रस्तावित है ये। और हैड़ाखान बाबा मंदिर कहाँ पर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कहाँ पर रहेगा? ये रहेगा कहाँ पर? गौला नदी के तट पर। कहाँ पर? नैनीताल जनपद में। नदी का नाम पूछ सकता है क्योंकि ये गौला नदी के तट पर ही है हैड़ाखान बाबा मंदिर, तो यहाँ पर याद रखेंगे कि गौला नदी के तट पर ही है हैड़ाखान बाबा का मंदिर। फिर देखिए चीना बाबा मंदिर कहाँ पर है? नैनीताल में। गर्जिया देवी मंदिर आपको पढ़ा ही चुका हूँ कहाँ पर है? रामनगर में, कोसी नदी के तट पर है। और ये पार्वती जी का मंदिर है, इसको भी नोट कर लेंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण मंदिर है, काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है। तो कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। गर्जिया देवी मंदिर जो रहेगा वो किस किससे किसको समर्पित है? तो पार्वती जी को समर्पित है। फिर देखिए सीता जी की तपस्थली व वाल्मीकि आश्रम के लिए प्रसिद्ध सीतावनी कहाँ पर है? ये भी रामनगर गर्जिया में ही है, अभी आपको मैंने पढ़ाया था। और देखिए छोटा कैलाश, देखिए जब हम आपको पिथौरागढ़ जनपद पढ़ा रहा था, यहाँ पर लिखा हुआ पिथौरागढ़ जनपद, जब हम आपको पढ़ा रहा था क्या, पिथौरागढ़ जनपद, तो उस पिथौरागढ़ जनपद में मैंने आपको क्या बताया था कि वहाँ पर एक छोटा कैलाश है जो आदि कैलाश जिसको बोलते हैं, आदि कैलाश, तो वो कहाँ पर था? पिथौरागढ़ में। एक छोटा कैलाश नैनीताल जनपद में भी है, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर दोनों ऑप्शन आते हैं तो वहाँ पर ए या बी दोनों ऑप्शन में आपको तीसरा ऑप्शन देखने को मिलेगा, या फिर आपको नैनीताल ही मिलेगा ऑप्शन में, या फिर आपको पिथौरागढ़ ही मिलेगा, क्योंकि दोनों जगह पर छोटा कैलाश है। जैसे कि जब महाशिवरात्रि का पर्व होता है तो नैनीताल वाले छोटा कैलाश में भी बहुत ही मतलब हज़ारों की मात्रा में वहाँ पर जो भक्तगण हैं वो जाते हैं, और आदि कैलाश में भी हज़ारों की मात्रा में यहाँ पर भक्तगण जाते हैं। तो दोनों स्थानों का विशेष महत्व है, याद रखेंगे। दोनों जगह पर आदि कैलाश से नहीं, आदि कैलाश तो पिथौरागढ़ वाले को बोलते हैं, यहाँ वाले को नैनीताल वाले को सिर्फ छोटा कैलाश ही बोलते हैं।
उसके बाद देखिए हनुमानगढ़ी कहाँ पर है, तो हनुमानगढ़ी जो रहेगा देखिए ये एक पर्यटन स्थल भी है। हनुमानगढ़ी एक पर्यटन स्थल भी है और यहाँ पर एक हनुमान जी का मंदिर भी है। काफ़ी बड़ी मूर्ति लगाई गई है यहाँ पर। तो हनुमानगढ़ी कहाँ पर है, हनुमान जी की बहुत बड़ी मूर्ति लगाई गई है हनुमानगढ़ी में। तो ये कहाँ पर रहेगा, नैनीताल जनपद में। उसके बाद देखिए चंपावत जनपद का एक क्वेश्चन है, इसको नोट कर लेंगे दोस्तों। चंपावत वाले जनपद में ये छूट गया था, इसको नोट कर लेंगे कि आठ मील नामक पर्यटन स्थल कहाँ पर है। ये भी देखिए एक मतलब बहुत अच्छी जगह है यहाँ पर। तो आठ मील जो पर्यटन की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण, ये हम लोग कह सकते हैं काफ़ी प्रसिद्ध है ये चंपावत में आठ मील नामक। आठ मील देखिए कहीं कहीं पर आपको ये हो सकता है मील ऐसे लिखा हो, आठ मील, मैंने ऐसे लिखा हुआ है आठ मील, आठ मील, क्योंकि मैंने सुना है किसी किताब में लिखा हुआ, देखा नहीं, किसी किसी वन लाइनर की किताब में शायद किसी में लिखा हो, वह मुझे पता नहीं है, लेकिन ये जगह काफ़ी प्रसिद्ध है। तो हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि आठ मील नामक पर्यटन स्थल कहाँ पर है, तो ये रहेगा चंपावत जनपद में। तो दोस्तों नैनीताल जनपद का पार्ट सेकंड भी कंप्लीट हुआ। अब देखिए नैनीताल जनपद में काफ़ी जानकारियाँ हैं, मैं नहीं चाहता कोई क्वेश्चन छूटे, तो अभी इसके देखते हैं कितने पार्ट आते हैं। कोशिश रहेगी दो पार्ट, ज़्यादा से ज़्यादा दो पार्ट लाऊं, इसमें ही नैनीताल जनपद कवर करवा दूँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। हमेशा की तरह एक ही बात, Facebook page से आप लोग हमारे ऐड हो जाइए, जहाँ से नई नई जानकारियाँ पोस्ट करता रहता हूँ। और व्हाट्सअप नंबर मैंने आपको नीचे दिया हुआ है, कुछ भी आपको जानकारी लेनी हो आप लोग मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको फेसबुक का लिंक और व्हाट्सअप नंबर आपको मिल जाएगा। और वीडियो को लाइक कर दे कीजिए ताकि मुझे पता लगता रहे आपको वीडियो पसंद आ रही है। आप लोग लाइक नहीं करते हैं। और देखिए साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और जो बेल आइकन है उसको प्रेस जरूर किया कीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।